नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे डीटीएच का पावर सप्लाई कार्ड को रिपेयरिंग करें पूरी तरह डीड हो गया है तो उसको कैसे आप रिपेयरिंग कर सकते हो, एक एक पॉइंट समझाकर इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर करते हुए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों इस कार्ड को हम चेक करके आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे 220 वोल्ट हम करंट इनपुट देते हैं और यहाँ से हमारा 12 volt, 3 volt, 5 volt, 24 volt output current होता है। तो यहाँ पे दो वायर हम जोड़ेंगे जो लाइन के लिए 220 वोल्ट इनपुट करने के लिए। तो यहाँ पे चलिए हम फटाफट दोनों वायर यहाँ पे सोल्डिंग कर लेते हैं। दो वायर को यहाँ पे हम सोल्डिंग कर दिए। उसके बाद इस प्लग को आप 220 वोल्ट पे लगाइएगा। अगर सीरीज वाला बोर्ड है आपके पास तो सबसे बेस्ट है, अगर सीरीज वाला नहीं है तो दिक्कत आपकी हो सकता है। तो यहाँ पे 220 वोल्ट की करंट आ गया। यहाँ पे जितने पॉइंट दिया हुआ है कहीं पर भी आपको हाथ नहीं ठेकना चाहिए, नहीं तो आपको हाई वोल्टेज का करंट लग सकता है। अब चलिए हम मल्टीमीटर से चेक करके आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे 220 वोल्ट इनपुट हो रहा है कि नहीं, इसको चेक करेंगे। चेक करने के लिए यहाँ एसी वोल्टेज पर हम साढ़े सात सौ पर सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम दोनों प्रो को लगाकर यहाँ पे देखते हैं। देख सकते हो कि यहाँ पे दो सौ पैंतालीस, छियालीस, अड़तालीस के करीब यहाँ पे करंट इनपुट हो रहा है। अब चलिए यहाँ पे आउटपुट पर चेक करते हैं कि कोई सा रीडिंग मिल रहा है कि नहीं। तो यहाँ मल्टीमीटर को हम डीसी 20 वोल्ट की रेंज पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आउटपुट चेक करने के लिए देखिएगा, नीचे से अगर दो नंबर पिन गिनिएगा तो ये ग्राउंड का रहता है, यानी माइनस का रहता है। ऊपर से फिर से दो नंबर पिन गिनिएगा तो ये ग्राउंड का रहता है, जो माइनस का पिन रहता है। तो अब नीचे से दो नंबर पिन पे सटाइए या ऊपर से दो नंबर पिन पर एक प्रो को आपको सटाना है। तो चलिए यहाँ पे हम सटा लेते हैं ग्राउंड पे, उसके बाद आउटपुट को हम चेक करते हैं। तो देख सकते हो दोस्तों, कहीं पर भी कोई रीडिंग नहीं मिल रही है। दोस्तों यहाँ मल्टीमीटर पर आप ध्यान दीजिए कि यहाँ पे कोई भी हमको रीडिंग मल्टीमीटर में नहीं मिल रहा है, यानी यहाँ पे कोई भी कंटिन्यूटी नहीं मिल रही। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले चलिए इस प्लग को हम निकाल देते हैं, उसके बाद फिर से हम आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे देखिए कुछ बातें हम आपको पहले समझा दें। यहाँ पे देख सकते हो जो आधे पार्ट रहता है, यहाँ जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ रहता है एसएम ट्रांसफार्मर, यहाँ से यहाँ तक जितना रहता है प्राइमरी रहता है। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक ट्रांसफार्मर जो रहता है ये सेकेंडरी रहता है। प्राइमरी दोस्तों माने एसी का करंट इसमें इनपुट होता है और यहाँ पे डीसी आउटपुट करता है। सबसे पहले हमको एसी वाला पार्ट को चेक करना है कि यहाँ पे करंट प्रॉपर आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे जैसे दोस्तों हम चेक किया कि यहाँ जैसे 220 वोल्ट हम दे रहे हैं तो यहाँ पे 220 वोल्ट तो हमको मिल रही है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो यहाँ से इतना लाइन तक ये सब डीसी का करंट होता है और यहाँ से यहाँ तक ये सब एसी का करंट होता है। उसके बाद यहाँ पे मेरा प्राइमरी में प्रॉब्लम है, तो इसको चेक करने के लिए सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखिएगा एक कैपेसिटर लगा हुआ रहता है। तो यहाँ हम कैपेसिटर पे चेक करेंगे कोई शॉर्टिंग बता रहा है कि नहीं बता रहा है। ये 400 वोल्ट साढ़े चार सौ वोल्ट का कैपेसिटर आता है। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा तो आपको 400 वोल्ट नजर जरूर आएगा। देख सकते हो 400 वोल्ट। अब यहाँ पे मल्टीमीटर से हम चेक करेंगे, तो मल्टीमीटर को हम बजर मोड पे सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ बजर मोड पर पहले मल्टीमीटर को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इस कैपेसिटर की दोनों पॉइंट पे आप इस मल्टीमीटर को सटा के देखिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो ये फुल शॉर्टिंग है। दोस्तों जब कैपेसिटर पर हम कंटिन्यूटी मिला रहे हैं तो यहाँ पे देख सकते हो बीप की आवाज आ रही है। तो ये बीप की आवाज नहीं आना चाहिए। तो बीप की आवाज आ रही है तो हो सकता है आईसी खराब हो, हो सकता है ये चार डायोड जो ब्रिज रेक्टिफायर बनाया हुआ रहता है ये डायोड भी खराब हो। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देख सकते हो कि आईसी में हमको कोई भी फॉल्ट नहीं लग रहा है देखने से, तो इसलिए पहले हम डायोड को चेक करेंगे। तो डायोड में एक तरफ से रीडिंग आनी चाहिए और दूसरी तरफ से रीडिंग नहीं आनी चाहिए। तो इस तरह हम इस मल्टीमीटर को बजर मोड पर ही रहने देंगे और दोनों प्रो को हम यहाँ पे सटाएंगे। देख सकते हो इस तरह पहले सटाकर यहाँ पे चेक करना है। तो देख सकते हो यहाँ बीप की आवाज आपको सुनाई दे रही होगी। उसके बाद यहाँ पे इस प्रो को इस तरह पलट देना है, पलट कर यहाँ पे चेक करना है। तो यहाँ पे भी हमको बीप की आवाज आ रही है, यानी डायोड पूरी तरह शॉर्ट है। फिर दूसरा डायोड को हम चेक करेंगे तो यहाँ पे भी बीप मिल रही है। फिर हम इस प्रो को पलटेंगे और इसको चेक यहाँ से करेंगे तो यहाँ पे भी बीप मिल रही है। फिर तीसरा डायोड को हम यहाँ से चेक करेंगे, यहाँ भी बीप की आवाज मिल रही है। इस प्रो को पलटेंगे और इसी डायोड इसी तरह चारों को हम चेक करेंगे, यहाँ पे बीप मिल रही है। फिर चौथा डायोड को चेक करेंगे, यहाँ पर भी बीप मिल रही है। उसके बाद इस प्रो को पलटकर इसको भी हम यहाँ से चेक करेंगे, यानी चारों डायोड पर बीप मिल रही है। तो हमको 100% गारंटी है कि ये चारों डायोड ही खराब है। देख सकते हो ये जो चारों डायोड लगाया हुआ है ये डायोड खराब है। इस डायोड को एक एक लेग को हम चारों को छोड़ा देंगे। तो यहाँ पे हम बहुत आसानी से इस तरह पकड़ के सोल्डिंग आयरन से हम इसको यहाँ से छोड़ा लेंगे। देख सकते हो एक लेग को यहाँ पे हमने छोड़ा दिया। उसके बाद दूसरे डायोड को हम उसी तरह से हम तरीका से यहाँ से छोड़ा देंगे। फिर तीसरे डायोड को छोड़ा देंगे, चौथे डायोड को यहाँ से छोड़ा देंगे। चारों डायोड को देख सकते हो इस तरह हम बहुत आसानी से एक एक लेग को यहाँ से हम निकाल दिए। उसके बाद चलिए अब यहाँ कैपेसिटर की दोनों पॉइंट पे माइनस और प्लस की पॉइंट पे कंटिन्यूटी अब चेक करते हैं कि बीप आ रही है कि नहीं आ रही।
तो यहाँ पे अब चलिए कंटिन्यूटी मिल रही है, तो यहाँ पे देख सकते हो रीडिंग कुछ मिल रही है, लेकिन जब दूसरी तरफ से हम चेक करेंगे तो हमको कोई भी रीडिंग नहीं मिलना चाहिए कैपेसिटर पर। तो यहाँ पे देख सकते हो कोई भी रीडिंग नहीं मिल रही है, यानी रीडिंग नहीं मिल रही है तो इसका मतलब कि ये जो आईसी लगाया हुआ है ना, ये आईसी बिल्कुल ठीक है और कैपेसिटर भी ठीक है, ये दोनों ठीक है। जो भी प्रॉब्लम है इस डायोड में प्रॉब्लम रही है तो इसी तरह पहले हम डायोड को अभी रहने देते हैं, बाद में चेंज करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा एक कॉइल दिया हुआ रहता है, ये कॉइल ठीक है कि नहीं है, तो कॉइल को चेक करने के लिए यहाँ पे देख सकते हो यहाँ से यहाँ तक ये कंटिन्यूटी मिलना चाहिए और यहाँ से यहाँ तक कंटिन्यूटी मिलना चाहिए। तो इसको बजर ही मोड पर हम इसको भी चेक करेंगे तो ये कंटिन्यूटी मिल रही है और दूसरी तरफ यहाँ देख सकते हो कंटिन्यूटी मिल रही है। और यहाँ से यहाँ चेक करेंगे तो हमको कोई कंटिन्यूटी नहीं मिलना चाहिए। देख सकते हो यहाँ भी कोई कंटिन्यूटी नहीं मिल रही है और यहाँ पे भी कोई कंटिन्यूटी नहीं मिल रही है, यानी ये कॉइल भी ठीक है। उसके बाद आगे बढ़िएगा तो यहाँ पे देख सकते हो ये एक पीएफ लगा हुआ रहता है, ये व्हाइट कलर का पीएफ है, किसी सर्किट में लगा हुआ रहता है, किसी में नहीं लगा हुआ है। तो इसको भी हम यहाँ से इस पीएफ के चेक कर लेंगे, इसमें कोई कंटिन्यूटी अगर नहीं मिल रहा है तो ये पीएफ ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिएगा तो एक फ्यूज लगा हुआ रहता है, देख सकते हो इसके अंदर एक फ्यूज लगा हुआ रहता है। तो इस फ्यूज को हम यहाँ से दोनों देख सकते हो यहाँ पे दोनों पॉइंट पे सटा रहा है बजर मोड पे, तो कोई कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है। तो चलिए इस फ्यूज को हम यहाँ से निकाल कर देख ले रहे हैं कि ये फ्यूज खराब है या ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो जैसे हम फ्यूज निकाल रहे हैं तो इसका तो जल कर हालत पूरी तरह खराब हो गया है, देख सकते हो ये जलकर पूरी तरह खराब हो गया है। अब चलिए इसको कंटिन्यूटी मिलना चाहिए तो यहाँ पे हम प्रो मल्टीमीटर से इसको चेक करेंगे, कोई ना कोई कंटिन्यूटी मिलेगा तभी ये ठीक है, नहीं तो ये पूरी तरह खराब हो गया है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये पूरी तरह खराब हो गया, कोई भी बीप की आवाज़ यहाँ पे सुनाई नहीं दे रही। अगर यहीं पर हम एक नया फ्यूज लेंगे, यहाँ पे देख सकते हो नया फ्यूज लेंगे तो यहाँ से मल्टीमीटर से हमको कोई कंटिन्यूटी मिलनी चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हो बीप की आवाज़ सुनाई दे रही है, यानी ये फ्यूज नया वाला ठीक है, ये जो पुराना इसमें लगा हुआ था ये बिल्कुल खराब है, इसको आप फेंक देना, आप कोई काम का नहीं है। अब चलिए इस फ्यूज जो नया वाला फ्यूज है इसको हम यहाँ पे लगा देते हैं और फिर से ये बॉक्स को हम बंद कर देंगे। बंद करने के बाद इस चारों डायोड को आपको निकाल देना है, देख सकते हो चारों डायोड को निकाल दीजिएगा। हो सकता है जो कार्ड आप रिपेयरिंग कर रहे हो उसमें एक डायोड खराब हो या दो डायोड खराब हो या तीन डायोड खराब हो, तो इस तरह हम चारों डायोड को चलिए जल्दी जल्दी हम निकाल देते हैं। चारों डायोड को हम यहाँ से निकाल दिए। अब उसके बाद दोस्तों इस चारों डायोड का हमको कोई काम नहीं है, पूरी तरह डेड हो गया है, इसको हम फेंक देते हैं। इस डायोड का जो दोस्तों नंबर है ये वन एन चार हजार सात डायोड है। अब इसी तरह हम चार डायोड लेंगे वन एन चार हजार सात का, तो यहाँ से हम चार डायोड को ले लेते हैं और इसको कैसे लगाना है वो भी हम आपको विस्तार से समझाकर बताएंगे।
तो यहाँ पे चार डायोड को हम ले लिए। उसके बाद यहाँ इस डायोड में आपको माइनस और प्लस होती है, देख सकते हो। तो इस डायोड में देखिएगा तो एक तरफ सिल्वर पट्टी बना होगा, ये कैथोड का है, एक तरफ देखिएगा पूरी ब्लैक ब्लैक नजर आएगा, ये एनोड का है। उसी तरह सेम दोस्तों इस कार्ड में आप देख सकते हो तो आपको जिस तरफ व्हाइट पट्टी है उस तरफ व्हाइट पट्टी की ओर से इस तरह लगा देना है। इस डायोड में व्हाइट पट्टी इधर बना हुआ है तो इस तरह हम यहाँ पे लगा देंगे। जिस तरफ व्हाइट पट्टी था सेम उसी तरीका से इसको यहाँ पे लगा देना है। इसी तरह चारों डायोड को चलिए हम फटाफट लगा देते हैं। इस तरह चारों डायोड को यहाँ पे हम लगा दिए। उसके बाद इस डायोड में आपको बिल्कुल ध्यान रखने योग्य बात यह है कि आपको एक भी डायोड उल्टा नहीं लगना चाहिए, नहीं तो आपको लगाने से कोई भी फायदा नहीं होगा। जैसे इसमें लाइन का सप्लाई दीजिएगा फिर ये शॉर्ट कर जाएगा। तो जिस तरफ ये व्हाइट पट्टी बना हुआ है सेम डायोड का व्हाइट पट्टी के साथ ही आपको लगा देना है। उसके बाद ये चारों डायोड को यहाँ से आप सोल्डिंग कर दीजिएगा। चारों डायोड को जब सोल्डिंग कर लीजिएगा तो इसमें का लेग जो बड़ा बड़ा निकला हुआ है उसको उसको कटर की सहायता से आप इसको कट कर दीजिएगा। तो चलिए इस चारों लेग को हम यहाँ से इस तरह कट कर देते हैं। तो चारों डायोड की लेग को यहाँ से कट कर दिए। उसके बाद इसको क्लीन कर लीजिएगा तो और बेस्ट है। तो चलिए यहाँ पे हम इसको क्लीन कर देते हैं। देख सकते हो यहाँ पे क्लीन कर दिए, पूरी तरह फ्लैश हो गया। लेकिन डायोड लगाते वक्त आपको वहीं ध्यान रखना होगा ताकि इसमें कोई भी उल्टा डायोड आपको नहीं लगाना है। उसके बाद ये कंप्लीट लगभग में हो गया। अब चलिए इसमें हम एक बार कंटिन्यूटी मोड पर फिर से चेक कर लेते हैं कि कोई शॉर्टिंग शो तो नहीं कर रहा है। उसके बाद आपको इसमें सप्लाई देना है। तो यहाँ पे देख सकते हो एक तरफ से कंटिन्यूटी मिल रहा है और दूसरी तरफ से चेक करें तो यहाँ पे कोई कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है। उसी तरह जो मेन यहाँ से वायर जोड़ा था यहाँ पर भी हमको चेक कर लेना है कि कोई शॉर्टिंग शो कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे कोई भी शॉर्टिंग शो नहीं कर रहा है। अब चलिए इसमें हम लाइन का सप्लाई देंगे, उसके बाद हम आपको बता रहे हैं। लेकिन लाइन की सप्लाई जब दीजिएगा ना तो इसको आप पकड़िएगा नहीं। तो यहाँ पे हमने सप्लाई दे दी है। अब चलिए यहाँ से हम चेक करते हैं। तो पहले यहाँ पे चेक करेंगे कि 220 वोल्ट यहाँ से इनपुट हो रही है कि नहीं हो रही। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों 240-45 वोल्ट के करीब करंट यहाँ पे इनपुट हो रही है। अब चलिए यहाँ पे डीसी 20 वोल्ट की रेंज पे हम सेलेक्ट करते हैं मल्टीमीटर को और यहाँ से हम फिर चेक करके देखते हैं। तो दो नंबर वाला जो है नीचे से दो नंबर वाला ग्राउंड है, फिर ऊपर से दो नंबर वाला ग्राउंड है यानी माइनस का है। तो आपको उसी तरह माइनस और प्लस को ध्यान में रखते हुए इसको चेक करना है। तो चलिए यहाँ पे हम इसको ग्राउंड पर ग्राउंड को लगा दे रहे हैं। उसके बाद यहाँ से हम चेक करके देख रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो तीन दशमलव चार आठ सात के करीब कंटिन्यूटी हमको मिल रहा है यानी करंट मिल रहा है। उसके बाद ये दो नंबर वाला ग्राउंड है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो ये बाईस वोल्ट उन्नीस वोल्ट के करीब करंट दे रहा है। देख सकते हो ये चौबीस वोल्ट लगभग आउटपुट रहता है।
उसके बाद दूसरे वाले पे हम सटा रहे हैं तो यहाँ चौदह वोल्ट मिल रहा है। फिर यहाँ ग्राउंड हो गया, फिर दूसरे वाला को सटा रहे हैं तो यहाँ तीन दशमलव सात वोल्ट बता रहा है। ये एस एम पी एस बनकर रेडी हो गया। इस तरह आप डी टी एच का पावर सप्लाई को बहुत आसानी से आप रिपेयरिंग कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। ये वीडियो बनाने में दोस्तों बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि जो भी वीडियो हम बनाएंगे जेन्युइन बनाएंगे और नॉलेजफुल वीडियो आपको बना कर देंगे।